Hello friends and welcome to Wifi study Special Saturday event लेकर के मैं आया हूँ सुनील सर मैं इस चैनल पर नहीं पढ़ाता हूँ लेकिन मैं special event करता हूँ Saturday अच्टेश एक event डालने की कोशिश करता हूँ मैं आपको बता हूँगा आज मैं आपको क्या पढ़ाऊंगा आज मैं आपको पढ़ाऊंगा SSC, Bank और Defense से रिलेटेड वाकिब वाकिब और वाकिब के साथ में बहुत ही difficult fillers बहुत ही difficult fillers यहाँ आपको 17 नए वर्ट से आपकी मुलाकात करूँगा लेकिन उससे पहले मैं आपको बता करें चलूँ कि Wifi study defense पे और Wifi study light test पे आप मुझसे जूच सकते हैं डेली सीरीज के question चलेंगे, डेली teaching points चलेंगे और मैं केवल YouTube पे slide को देख करके बग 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 नहीं करके चला जाता हूँ मैं समझाता हूँ, मैं पढ़ाता हूँ difference समझ जाएंगे आप, एक एक चीज को explain कर रहा हूँ तो that will be beneficial for you वो आप समझ लें, कोई topic की बात नहीं है, ठीक है और seven minute tricks जो है हमारी ठीक है, अन्यकरमी पर launch हुई है जरा उसको भी थोड़ा साथ, seven minute tricks को जरा साथ, subscribe करेंगे लिंक आपको description में मिल जाएगी, जहां तक बात होती है teaching points से related, तो मैं सिर्व आपको इतना बताऊं, कि अगर आप honest हो किसी चीज़ को ले करके, तो उस honesty में आपको एक benefit तो जरू मिलेगी और वो benefit होगी आपकी, कि आप पहले मेरे से समझने की कुशिश करोगे, किस word का, किस word का मतलब क्या है और उसका answer क्या होगा, ज्यादा time loss नहीं करेंगे आपकी, ठीक है दो नए channel launch कर करेंगे और उन पर views और अपने comments देंगे, दोस्तो vocabulary fillers, देखिए fillers तो अलग चीज़ है, fillers तो हर एक के बसकी बात नहीं है, यह आप को ही पता है, मुझे ही पता है, छोटा सा question बना दूँगा किसी दिन, unacademy मेरे student जो है, जब मैं unacademy पर पढ़ाता हूं, unacademy बच्च क्यों मेरा target है कि bank, SSC, CGL, bank और SSC, CGL के mains के बच्चे जो हैं, और UPSC में जो बच्चे हैं, जो बच्चे हैं, language का paper appear करेंगे, वो बच्चे इसको कैसे कर सकते हैं, और NDS, EDS के बच्चे हैं, जिनके बाटता वो के बड़ी आती है, वो बच्चे इन questions को कैसे कर सकते हैं, तो शीतल hadn't eaten all day, and by the time she got home, she was, आप बताइए क्या होगा, 5 option पहली बर ले रहा हूं, मैं तो 5 option कमी लेता हूं, शीतल hadn't eaten all day, शीतल ने सारे दिन कुछ नहीं खाया, और जब तक वो घर पहुंची, अगर कोई बच्ची सारे दिन नहीं खाती है, तो जब तक वो घर पहुंचती ह तबा हो जाती है, नाश हो जाती है, नहीं, वो खंड-खंड हो जाती है, टुगडे-टुगडे हो जाती है, जी बिलकुल नहीं, वो सुखद, blissful का रहा हूं आपको, वो सुखद या स्वर्गी अनुभूती करती है, जी बिलकुल, बिलकुल, बिलकुल नहीं, वो और भुककड और पेटू होने की सारे दिन की वज़े से सही जवाब की आजएगा शी वाज रेविनस एम आ राइट शी वाज रेविनस नेक्स चलेंगे दा मुवी ओफंडेट मैनी अब दे पैरेंट आप इस यंगर वीवर्स बाइ इंक्लूडिंग अननेसेसरी इन दे डायलोग डायलोग में अनावश्यक चीजें शामिल की गई और मुवी के जो यंगर वीवर्स थे उनके पैरेंस जो हैं उनको बहुत जाद इस बात से तकलीफ हुए और नाराज हुए क्या भरा पड़ा है क्या भरा पड़ा है बताईए आप exactly एक एक वर्ड का कोशिश कीजिए आप पता चलेगा आपको difficult session है मैंने पहले ही कहा था Saturday मेरा बहुत डिफिकल्ट होगा हम देखिए मूवी और डायलोग होता है तो उसमें obscenity होती है obscen होता है न कोई चीज या vulgar होता है obscen या vulgar इसमें दिया हुए क्या obscenity या vulgarity दीवी है नहीं दीवी है तो यह तो जवाब होए नहीं क्योंकि यह जवाब तो है नहीं आपके तो आप क्या करोगे अब आप वर्बोसिटी वर्बोसिटी का मतलब बेसिर पैर की जरुच से ज्यादा बाते वोकलाइजीशन वोकलाइजीशन अगरे फट वो दिया है शब्दों की रचना से जुड़ा वह वर्ड है गैरिशनेस होती है किसी चीज में exactly कोई तड़क भड़क जैसी चीजें होती है वो है नहीं है तड़क भड़क होती तो क्या दिखती और अब ट्वानेटी मनें जो गाने के स्वर या डालोग में जो स्वर उंची निची यह उससे रिलेटेट कोई है नहीं है उत्तर क्या है रोसनेस एग्रोस नस का मतलब फूहर पन अशलीलता पनिया अशलीलता यानि की वल्गारिटी अवल गैरेटी यानिकी चीप टाइप का मतलब उसमें content है डायलोग में राइट अश्लीलिया गंदा सस्ता तो ऐसे में सही जवाब क्या हो जाएगा आपका सही जवाब हो जाएगा ग्रॉसने से अन्नेसेसरी ग्रॉसने से आज आपने क्या सी का इसमें भी मैंने बताया नहीं आपका option इसका option हो गया सी ठीक है अन्नेसेसरी ग्रॉसने से पता चला दोस्तों क्या दिक्क्यत है आगे चली इस नेबस आप पढ़िए इसको इस नेबस फाउंड इस डैस मैनर बॉसी एंड इरिटेटिंग अन देस्टॉप उसके पड़ोचे उसका व्यावार जो हो बहुत ही बुरा लगा कौन सा इसे फ्यावार बुरा लगा क्यों हो सकता है शमीद न्शील व्यक्ति हो रिपार्टरिक है ना मरम मजनक व्यावार मरम मजनक है तो नहीं है restorative पुना इस्थापित कर देना किसी चीज़ को व्यवार नहीं हो सकता modest का मतलब शालीन तो शालीनिया सब भे व्यवार अगर शालीनिया सब भे है तो फिर irritating क्यों लगा इसका मतलब इसका मतलब वो व्यवार जो की बहुत ही magistral था यानि की बहुत ही दिखाने वाला ववयवार you know पावर यूस करने वाला वयवार तो magistral के साथ में بाशी हो गया बाशी का मतलब दबाने वाला दूसरों के अपने पराधीन करने वाला सब्द्यू करने वाले बंदे होते हैं समाज में बात बात पे अरे अरे तू नहीं जानता मैं बताता हूं मुझे सब पता है इस तरह के यह जो है यह magistral attitude है जिससे आप भी bossy हो जाता है राइट सही जवाब क्या होगे आपका before Bombay अधित्य is always just about showing up for work because he feels that tardiness is a sign of irresponsibility बताइए क्या होगा आप सभी को आना चीए लेजिबल का मतलब साफ सपस्ट टॉलरेबल का मतलब बरदास्ट के काबिल punctual माने समय का पाबन literal माने वास्तविक शब्दों का पड़ा लिखा meaning जो होता है और belligerent का मतलब जगडा लू अगर आदित्य ये feel करता है अगर आदित्य का ये मानना है कि आलस जो है वो गैर जिम्मेदाराना रवया है इसका मतलब क्या है इसका मतलब आलवज आलोग जो है आदित्य जो है वो अपने काम में हमेशा जो करेगा वो क्या होगी positive quality होगी तो इसका मतलब क्या है और punctual हो सकता है बहुत आसानी से कोई भी बंदा punctual about work काम के काम का बड़ा पंक्चोला पाबंद है और काम पे टाइम से आता है काम को टाइम से बिगिन करता है टाइम से फिनिश करता है सही जवाब क्या हो जाएगा C exactly belligerent होता तो ऐसे भी उसका आता है रिस था स्टिवाइब देना नहीं था चारुलता वोड्या सर्डिटा सिस्टर इन अंट आर्गूमेंट by teaching teasing her and calling her names बताईये क्या होगा क्या होगा बताईये चारुलता वोड्याजर नेफिंड और काम्यंस आर्गूमेंट भी टीजिग सार आन कौलिगा names छोड़ी बहन को छेड़ती है और उसको सताती है तो प्रोवोक करती है वो उसको क्या करती है प्रोवोक करती है इन्साइट करती है इंस्टिगेट करती है वो उसको फ्लेर करती है यह सारे वर्ड है प्रोवोक करने के यहने कि अपने भाई अपने बहन को उसके घर गया घरेलू तरह-थरह के नाम से क्या करती है उसको प्रोवोक करती है एड्वोकेट का मतलब वहता वकालत करना पर्फुरेट का मतलब है किसी सुराख्ल लगाना और लेमिट का मतलब है किसी कि को याद करते वह विलाप करना इन वह जैसे अफ्सोर जाएर करना शोग जाएर करना इसको कहते हैं और एकस्पंज जो है उसका अर्थ है किसी को इसके अस्टित्यसर से मिटा देना या हटा देना अगर कोई वस्थू है तो उसको剛剛 wasimkosco to सब्सक्राइब ने इसलिए उत्तेजित कर दिया तो सही जब क्या हो जाएगा विफॉर बॉंबे हो जाएगा दे ड्रेस अमजद वोड़ डैस विद स्मॉल ग्लासी बीद्स क्रीटिंगे शिम्रिंग इफेक्ट अच्छा क्रीटिंग शिम्रिंग इफेक्ट इस वर्ड से मु झाने मोती लगे थे मनके शोते मोती माला के जैसे वो लगे तो उससे बहुत चका चौद वालाप्रवाव आ रहा था तो इंटि लेडिंग बताएगoup यह क्या होगा कै अध्लिय के अध् tane थ्रेस उक्साने वाली बरभकाने वाली हो नह लेटरेटेट्ट मंत्र मोहित कर देने वाली मंत्र मोहित कर देने वाली यह मुलत का घृति HOW कि अ घृत्व लोग nettender Rachid कट स्ट्राइट चीज कर रही है तो यह नहीं होगी उत्तर यह होगया क्कुश्चनर बाग भडकीली चमकदार पोषाख पहन रखी ती है है क्यों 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 नहीत ज़ने चमक होगी बेखिए हो क्या है वह सब्सक्राइब में और क्यों में रॉश्णी और चवार्णरी यूजी बेटेग देंस बिल डैस गेटिंगा बेटर पेइंग जॉब अच्छी तंखा की नौगरी मिल सकती है इस कार को अगर हम अफॉर्ड कर सकते सकार को अफॉर्ड करने के बाद हमें अच्छी नौगरी मिलने की हो जाएगी उम्मीद तो मैक्सिमाइज के साफ तो गेटिंग आये गा रही रीकॉमिनेंट किसी चीज को पुने कंबाइन करना होगा नहीं रीटरेक दोहराना नहीं होगा रीकॉमिनेंट वैसे भी एज्जेक्टिव है तो एस परपस से वैसे भी नहीं होगा नेसेसिटेट हो सकता है रेसिप्रोगेट कर नहीं सकते आप रेसिप्रोगेट होता तो तो आता दो प्रिपोजिशन यहीं तो इंगलिस है दोस्तों कि यह होगा या नहीं होगा यह नहीं होगा यह नहीं होगा तो इसको आगे टू चाहिए बतला अच्छा अगर बेटर पेंग जोग चाहिए तो आपकी क्या है बेटर पेंग जोग आपकी क्या हो गई necessity हो गई necessity क्या है noun इससे आपने क्या बना दी necessitate यानि की वर्ब बना दी वर्ब बना दी तो answer क्या आगया दोस्तों आपका answer आगया D man we unknowingly dash the thief by holding open the elevator doors and ensuring his skip man she ने चोर को भगा दिया lift का दरवाजा खुला रखकर गलती से अंजाने में unknowingly देखो अंजाने में अंजाने में और answering मने और इससे सुनिश्चीत हो गया उसका भागना यानि की चोर भाग गया चोर भाग गया इसका मतलब यह हुआ अंजाने में ही सही तो चोर अगर भाग गया तो मानसी ने अंजाने में वर्ब आएगी ये वर्ब है ये वर्ब है ये वर्ब है चोर को आप sanction कर नहीं सकते स्वागत कर नहीं सकते घोशना कर नहीं सकते बचा क्या Abated और course चलो कर लो क्या होगा अब आपको दे दिये पता दो फटा फट अरे simple सी बात है ये तो रोकना हो गया जबरदस्ती रोकना चोर को जबरदस्ती जबकि चोर को यहां क्या हो गया है भाग गया है तो जबरदस्ती रोका ने इसका मतलब इसका मतलब अबेट कर दिया इसका मतलब उसकी क्या कर दी अन्जाने में मदद कर दी और दर्वाजे की लिफ्ट से चोर बाहर निकल कर भाग गया सही जबाब सी दोस्तों सेशन कैसा लेगा मैंनत किये बहुत मैंनत किया बहुत टफ कोशन बनारा की कोशिश कि एससी बैंक वालों के लिए जो मेंस दे रहे हैं फायदा उठाएं ऐसी सीरी जाएंगी वैसे मैं वाइफाइ स्टेडी डिफेंस एक्जाम प अन्टी में मेरा रिगुलर सेसन आता है सुनील कुमार के नाम से और गौड में आप देखेंगे अपका डिफेंस एक्जाम गौल में आपका अन्डी यह अगर नहीं मिले तो आपको दोनों में मिलूगा सिडियस में तो वहां आप जरूर अनकैड Bin की स्पेलिंग मिस्टेक हो गई थोड़ी से स्लिप हो गया एन एकादमी पर आ जाए आप ठीक है न है कि शेक्स्पीर एन अबलिक डैस्ट राइटर एंटर्टेंड ओडियंसेज बाइटिंग मैंनी उट्रेजिक अन कॉमिक प्लेज सेक्स्पीर जो की ताएक सेक्स्पीर जो की कहता अगी सेख्सपीर जो की एक था लेख हक कैसा लेख था उसने बहुत से सुखद और दुखद नाट को अध्कर और लिख लिख कर अपने दर्सकों का मनोरंजिन किया राइट अपने दस्वा मनोरंजिन किया बताईए क्या होगा नुमेरिक गनीच से जुड़ा हुआ जैनेरिक बड़ी पहचान वाला जो comprehensive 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 जिसका असर व्यापक होता हो व्यापक स्थर पर अन्य व्यापक स्थर पर तो आप जैनरिक और comprehensive writer तो हो नहीं सकते डूटिफल हो नहीं सकते जिद्धी हो नहीं सकते पहचान जिसकी बड़ी हो नाम जिसका बड़ा हो और जिसमें गुण ज्यादा हो उत्पादक्ता के गुण हो लोगों को प्रोड़क्ट देने के गुण हो वह बंदा होता प्रोलिफिक सही ज तो एन ओवर टॉकी टॉकेटिफ पैसेंजर ओन माइफ्लाइट ओम फ्रॉम फ्रॉम भोपाल मैं भोपाल से लॉट रही थी अपने घर और फ्लाइट में मुझे बहुत ही ज्यादा बातुनी पैसेंजर मिला जो मेरे बगल में बैठा था और मेरा अनुभव क्या रहा कैसा अनुभव रहा उसके साथ ओवर टॉकेटिफ सेडिस्फेक्टरी नहीं होता प्रसंसा के योगे नहीं होता एक्सेप्टेबल हो सकता है तो फिर मैंने आलोचना क्योंकि अक्यूट का मतलब तेज या तीव रहा तीखा तो बंदा तीखा हो है एक्यूट एक्सपीरियंस नह चैलिंग एक्सपीरियंस दोस्तों ये बंदा कौन होता है बंदा ये बंदा होता पकाऊ आज मेरा एक्सपीरियंस बहुत ही पकाऊ रहा बहुत ही उबाओ चल रहे हवा अंदेरे पका रहा है यार पका रहा है यार खूब पका रहा है यह ऐसे ही बात-बात में पलट करके वो पैसेंजर सब्सक्राइए और थे स्टाइप यह जवा है SBI के जितने भी student है खास करके मैं SBI clerk की बात नहीं कर रहा हूं मैं बात कर रहा हूं SBI PO की IBPS PO की राइट वो जितने भी है और GET के जितने भी student है ठीक है वो बताएं कैसा level रहा satisfaction मिला आपको did I have a commendable job of course yes do you feel galling no you don't feel galling पकाऊ या हुबाऊ तो नहीं feel कर रहो no why because my job is very commendable यानि कि मेरा बात जोब जो है मैं यह वोकेब दरी शिखा रहा हूं मैं मेरी बात नहीं कर रहा हूं presence नहीं है यह हिंदी में कैसे लिखते है I am finding it difficult you know presence नहीं है ठीक है न तो यह इसकी हिंदी बता रहा हूं acute मने तिव्र मैंने आपको बताया Prince Philip had to choose Prince Philip को choose करना था और यह जब Colin आया था इसका मितलब हागे choice है marry the woman he loved अपने पसंद की और से शादी करे तो अपने राजगदी का अदिकार पसंद से तो खो देगा पसंद की और से सादी करेगा तो और यह और Mary शादी करे किसे Lady Fiona से and inherit the crown और ताज समाल ले ताज समाल ले तो अपने लेडी फ्योना से साधी करके तो ताज समा ले और यह अपने पसंद की औरत से साधी करे तो गदी गदी राजगदी राजगदी खो दे राजगदी खोना कोई वर्ब है ऐसी जो राज रजवाडा राज तंत्र से जूड़ी है रेप्रिमाइड अब्रेड विनो किसानी से जूड़ी विया एक्ष्टोल प्रसंसा से जूड़ी विया एप्डिकेट एप्डिकेट का मतलब त्याग किसका सिंहासन इसका एक और वर्दा खाली करना तो ऐसे में सही जवाब क्या हो जाएगा दोस्तों सीफ़ों और चंडि गढध रेपरिमेंट का मतलब क्या होता दोस्तों डांट फटकरण युर्द की और ध्यान देगे प्लीज रेपरिमेंट का मतलब डांटना और विनो मैंने बताया किसानी की की यह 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 वार्मिंग से जूड़ी विये फूस अलग करणा फूस और दाने अलग करना जो किसान हो आप में से जो किसान हो पता होगा ऐसे कटे हुए गेहों के तरसे से ऐसे से आता है तो गेहों गेहों तो एक तरफ और पंखा चलता है और फूस फूस एक तरफ तो अनाज एक तरफ और फूस एक तरफ उसको हम कहते विनोईंग ठीक है यह खेती से जुड़ा हुआ एक्सटोल माने तारीफ करना या प्रसुंसा करना दी यह होगा नहीं तो जबाब आपका अप्डेट आपने किसी को आज तक अपनी लाइब में अप्रेट किया है अप्रेट नहीं किया है मैं सिखाता हूं कैसे जिन्दिगी में याद होगी सुन listen to me very carefully I don't teach you know over any of the Wi-Fi study channels except defense exams but since I've got a responsibility towards you people to cater the best of you know content I'll be giving it every Saturday and Sunday so please go ahead अप्रेट आपने किसी को किया है नहीं किया है आपको किसी ने अप्रेट किया आज तक नहीं किया है किया होगा right मैं जैसे बताओ ननाथ भावी के किस से मेरी भावी बात-बात में मुझे अप्रेट करती है कभी नमक ज्यादा हो गया डाल भीगी नहीं है सीटी कम लगी है you know criticize करना criticize right मेरी भावी मेरी मा को बहुत criticize करती है यानि कि अप्रेट करती है ठीक है okay if you don't do your work of your own that's I have no choice but to penalize you if it is not done on time अगर तुमने अपना काम अपने से नहीं किया तो मेरे पास तुम्हें दंड कर देने कहला और कोई दूसरा चारा नहीं बचेगा कैसा काम if you do not do your work of your own own तो adjective है adjective है तो natural सी बात है यहाँ जो आएगा क्या हैगा noun आएगा ओन के बाद ना हुना है ओन adjective है काम करने में predilection का कोई लेना देना नहीं है दोस्तों कोई लेना देना नहीं इस वर्ड का है मेरे सोज़ने क्यों आया question excursion तो मौजमस्ती से जुड़ा हूँ वर्ड है excursion माने घूमना फिरना infusion प्रवा से जुड़ा हूँ वर्ड है किसी लिक्विड स्टेट में किसी चीज को लेगे जाना यह होगा आपका रुझान किसी चीज के परती रुझान या जुका होता है न मैं इसके एक वर्ड और बता देता हूँ यह वन वर्ड वोकेब दरी बहुत बहुत बराया दोस्तों bank में भी है SSC में भी है एक वर्ड किसी चीज के परती आपका बोलो inclination एक और वर्ड है tendency सुना होगा आपने यह उससे जुड़ा हुआ है question क्या होता है किसी चीज का आपका जो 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 जब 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 किसी चीज को दबाव में रखना और excursion sorry volition क्या होता है यह होती आपकी आपके दिमाग की जो सद बुद्धी होती है सद बुद्धी या वीवेक से जड़ा हूआ शब्द है am I right तो तो सहीं जब जब क्या होगा आपका of your own आपका जमीर क्या कहता है आपकी सद बुद्धी क्या कहते है उसके साथ से आप काम करोगे तो आपका यह जावा हो जाएगा आपकी वॉलिशन क्या कहती है एम राइट चलिए आफ्टर सिंदिंग इन दे सिंग फॉर सेवरेल डेज अधर डिर्टी फूड एंक्रस्टेड डिसी बिकें दोस्तों ध्यान दोना एक चीज मैं आपको सिखाता हूँ मैं आपको शुरू में भी कहाता है ने दोस्तों सीधी बात नो बकवास मैं सिखाऊंगा आपको डिर्टी का मतलब गंदा और सेवरेल डेज कई दिनों तो दोस्तों कई दिनों तक और गंदा होता है इसका मतलब वो किसे में नहीं जांगा सॉरी कोरोना हो गया लगता है मैं यह में जांगा मेलडरस मेलडरस का मतलब कि दुर्गंद युक्त बन गया क्योंकि सिंक में कई दिनों तक पड़ा था और उस पे भोजन पे क्या हुआ जमीवी सुकी पपड़ी जम गई और वो गंदा कई दिनों का बदबु मारने लगिया तो यह हो गया मेलड़रस और कसी जरती निंहें प्रेविलेंट माने फ्रैचलेत इंपोजिंग मतलब आने वाला या थेpanिर अब यह लло यह सुराख किया हुआ एम्फटिक का मदलब जोर दिया हुआ रबल अवंति का सून इसकोष ऑफ देस्कोष इस्मॉड प्र वही बात अगए इन दर रूम अवीक ओल्ट टूना सेंडविच एक देखो देखो टूना एक मचली होती दोस्तों इसका सेंडविच बनता बाहर एक सप्ता पुरानी टूना मचली का सेंडविच दैट वन अपड़ चिल्डेन एड इडन बच्चोंने अलमारी में किसी एक बच्चे ने छुपा दिया था बच्चों में से एक ने किसी ने अलमारी में एक हपते पुरानी टूना सेंडविच छुपा दी थी तो कमरा नैचुरल सी बात है क्या हुआ अब यहार सुगन तो आने से रही तो बद्बूदार दुर्गंद आ रही है स्मेल वही पिछ लगा सकते हैं फैटिड फैटिड का मतलब होता बद्बूदार बद्बूदार लगा सकते हैं बिलकुल लगा सकते हैं सही जावाब आजए गा दोस्तों आपका ए तो यह नहीं होगा दोस्तों यह नहीं होगा दोस्तों बिलकुल नहीं होगा अब इनका अर्थ क्या होता है फैस्टीडियस का मतलब क्या होता है जो बहुत जिद्धी होता है जिद्धी संकी जिसे आसानी से हम फुसला नहीं सकते और गुप्त और रहष्य भेद में छुपईवी को चीज क्या होती है जिसका अभी भी परदा उठना बाकी है कई दिनों तक किसी के मौत जो होती है वो भी क्लैनेस्टीं होती है यह याद रखना और जो बहुत जाला चालाक खोबड़ा होता है चालाक उसको क्वेंट कहते हैं इंग्लिश में राइट तो इस हिसाब से आपका आंसर क्या बनेगा फेटिट मने बद्बूदार तो लेकोनिक का मतलब क्या होता है लेकोनिक आपने सुना का लेकोनिक का मतलब मैं बता तो अल्प भाशी अल्प भाशी रिजर्फ सुना आपने रिजर्फ मैं अगर ऐसे याद दियो तो मैं आपको बतायता हूँ मेरे जीजू बहुत ही टॉक लेकिन मेरी दीधी बहुत लिक्शने तो नुकि दोनों एक साह्थ दीधी के साहD mais दोगे तो दोनों में मिधु आपकर जाएंगा लेकिन किन्तू भਹरे ते अगला वर्ड अपनियां ते अगला all right अपोजिट हो जाएगा अपोजिट हो तो कैसे है मेरे जीजु बहुत ही लेकोनिक है पर मेरी दीदी बहुत ही रिजर्व है या मेरे दीदी बहुत ही रिजर्व पर मेरे जीजु बहुत ही लेकोनिक है तो यह आपस में इसको ऐसे complete करके यह पार्ट में आप इसको sorry yes after making remarks to the president the reporter was not not invited not invited to the press room not invited to the press room इसका मतलब है remark क्या है गलत है गंदे हैं असब्य हैं असलील है मुझे नहीं पता गंदे असलील कुछ भी है असम्यदानिक है हॉस्पिटेबल आतित्य सत्कार आइटिनरेंट घूमने वाला एंटर्प्राइजिंग उद्योग लगाने वाला मैंती परिश्रमी सासी शवल्रस वीर्ता का जुड़ा हुआ चब्द है और इर्रेवरेंट अनादर यूथ अनादर अनादर यू अनादर सुचक शब्दों का प्रियोग तो आजकल आपके फेस्बूक पे वाटसप पे आप लोग भी यही कह रहें इंस्टाग्राम पे कोई किसी को फेंकू बोल रहा है कोई किसी को पपू बोल रहा है वही सब इसमें भी आ गया इर्रेवरेंट रिमार्क देखिए नेता भाळाओं के खिलाभ या पुब्लिक या लीडर के खिलाफ तो एक्रेवरेंट रिमार्क तक सही है किसी के धर्म मजभ और भगवाण या गार्ण के बारे में भी लोगों ने अच्कल क्या किया है इन रिंद्ट रिमार्क देना शुरू कर दिया अम स्वरी ऐसा न करें सजी आगे चलें विधर डैस आई साइट करीना करीना स्पॉर्टेड एक साथ दिख गए ऑन दे हील साइट एंड सी रिडूस दे स्पीड आफर कार उसने कार की स्पीड कम कर दी करीना की तेज नजरों ने क्या किया हिरन की तिगडी को देख लिया तेज नजरें यह तो उत्या घ है यह साजिस से जुड़ा हुआ है बचा क्या पार्खी नजरें तेज नरकें कीन का मतलब होता शार्प और आंके क्या हो सकती है शार्प याने की आई साइट याने की दिश्टी तेज हो सकती है सही जवाब है B for Bombay आईए सर आगे चले डक्टाइल आप जानते हो ना जिसक is mother's knowledge बिना मा की जानकारी में लीये बिना बच्य ने अपनी जेव में कैंडी सरकादी विदय ग्रिन ग्रिन का मतलब है हसी कासी हसी साजिस्वाली पीली हसी या भेदभावाली हसी ठर्रेज हसी हसी संवेदना पुरुन हसी और निश्पक्ष हशी और ये धुरता भरी है ये सै बिल्कुल Crafty Cunning crafty या कनिंग स्माइल कनिंग स्माइल होता न यह कनिंग स्माइल यह भी गरिन माने भी हसना मुँ दवा कर चकल करते हैं इसे कुटिल मुष्कान हिंदी में एक शब्द है दोस्तों कुटिल मुष्कान यह उसी का वर्ड है ग्रिन यह वैसे तो यह सूपर फ्लॉस होना चीह लेकिन वैसे दे रखा तो अपने समें कुछ करेंगे नहीं क्योंकि ग्रिन में तो प्रदर्शन का कोई प्रभाव नहीं पड़ा कैसे देखिए पहले क्या नहीं होगा दोस्तों लायव में कुछ्छ बनना है क्या नहीं होगा पेले वह बोलिए सोते हैं ग्रिकारियस अशुरक्षित ऐसामित नहीं प्लासिबल हो सकते हैं क्या आशु किसी के पूर्ण बहें आजन हरे इमोशनल डिस्पले अफ टियर्स इमोशनल हो सकता तो मॉडलिन भी हो सकता है क्यों क्योंकि एक दूसरे के क्या है दोस्तों सिनानीम है राइट जब आप दिल में संबेदनाई घुसा करके रोते हो नकली हसी तो यह उससे रिलेटेड है निश्ठा निश्ठा ने आर्गूमेंट कहते हुए कहा कि अगर तुम्हें किसी अपराद के बारे में पता है और तुम्हें उसकी सूचना नहीं दी तो तुम भी एक अपराद में हो क्योंकि तुमने इसे घटने दिया तुम भी क्या हो अपराद में बताईए सर पहली बात तो यह है कि आप एक्विट तो होई नहीं सकते स्टीड फास्ट वफादार क्राइम में वफादरिय कोई लेना नहीं है चेनियोस क्या होता है यह तो कमजोर होते हैं कमजोर दुर्बल राइट स्ट्रॉंगा उपोजिट है और नलिफाइड मने रद्ध रद्ध खत्म है नहीं शुनिय शुनिय जिसकी ओकाद जीरो होती हो नहीं सकता पॉस्त का मतलब क्या होता है कि आप आपने शुना होगा जुर्म में बराबर का साजिता तो सही जवाब आपका डी फॉर देरा दून दोस्तों एक्विटर डेट फास इसलिए नियुक्त अब सब के मिनिंग अलग है दोस्तों और मिनिंग अलग अलग है इसका मतलब यह क्या है स्टेट फास का मतलब कोई चीज किसी के प्रति क्या होते हैं वफादार होते हैं आप जब मालो यह कोई यह वफादार हो आप हो सकता है कि आप स्थिर भी हो हर परिस्तिती में लेकिन यहां तो आप क्या हैं यहां तो आप कॉंपलेसेट हैं दोस्तों कॉंपलेसेट मने गुणा में आपकी बराबर की हिस्सेदारी माने जाएगी क्योंकि आपने गुणा को होने दिया दोस्तों कई पर क्या होता आपको पता है थोड़ा बहुत अगर घर पर पढ़ लेना यह अच्छे टीचर के पास अच्छे यूट्यूब चैनल पर अच्छे वीडियो देख लें जैसे कि मैं आपको बता रहा हूं कि बहुत से मेरे मेरे 150 वीडियो के करीब पड़े हुए हैं ठीक है ना अभी भी आपके किस पर यह उपर देख लीजिए डिफेंस एक्जाम साथ में जुड़ेगा वाइफाई वाइफाई स्टडी डिफेंस एक्जाम आप यकीन मानी इतनी क्वालिटी के वीडियो से इतना क्वालि इलेक्शन पीडियोर्ये इलेक्ष्ट्ट Almost *** और यह दो गलत हो नहीं हो सकता नहीं हो सकता किसे भी किमठ पीं हो आप नहीं हो सकता रीजन क्या है simple जिबात है infusion का मतलब है किसी liquid state में किसी चीज़ का प्रवा inversion का मतलब हो सकता है उल्टा हो सकता है military power से किसी सरकार को उल्टा गर दे या उलट दे ये हो सकता है एक बर के लिए मान ले लेकिन एक चक्कर क्या है inversion में spelling किससे है I से है और ये किस से है A से है तो या N आना ची ये जो की नहीं आए है ठीक है premonition क्या होता दोस्तो premonition सुनाओ आपने तो मैं बताता हूँ आपको किसी चीज़ को सपने में कोई चीज़ दिख जाए कि कल भूकम पाएगा और अगले दिन कहते हैं तो इसका मतलब क्या है तक्ता पलट subversion तक्ता पलट तक्ता पलट जानते हैं आप तक्ता पलट किसको कहते हैं बगावत subversion विद्रो हो जाएगा इसलिए उन्होंने सेना बुला ली सभी जवाप क्या होगी है दोस्तों एफ और ठीक है I hope आपको पसंद आया होगा session सुनील सिर के साथ अगर अच्छा लगा तो ठीक है thank you so nice of you मैं तो आता है मैं उच्छी तो वैसे एक rest मिलता है Saturday को कोई दिक्कत नहीं है मैं अपने आरा आम से घर पे रहूँ बच्ची हाई कोड में वकील है बेटा अमेरिकन कॉल सेंटर में है तीस साल पढ़ा लिये मैंने 30 years पिछले 19 साल से मैंने कोई किताब नहीं खो ली है 19 साल हो गए 55,000 से जादा बच्चों का सेलेक्शन करवा चुका हूँ मैं राइट मोर दन 55,000 बच्चों का एवरेज मेरे 1800 बच्चे प्लस मेरे एवरेज एक हर साल सेलेक्शन करके गवर्मेंट जॉब में लगते है राइट यकीन मानी आप ठीक है एट सी ðस्व के अंदर कम से कम 500 कास्टम्स में इंस्पेक्टर शेंटर एक्साइन में और कस्टम्ण में और इंकम टैक्स में यह जर्मनी है फेति मिलइंड है अंग्री है ब्रूसलस बेल्जियम में यह गय है मोह जो कहो visit monthf में पता नहीं कितने CPU SI में कितने Sub-Inspector, Delhi Police में कितने बहुत-बहुत मेरी Life का अच्छा experience रहा है 30 साल होगे मुझे पढ़ाते हुए Right, 52 years की मेरी age है Thank you very much आते रहे हैं, जोड़ते रहे हैं याद रखें दोस्तों, किसी भी Teacher से पढ़ें, किसी भी Channel से पढ़ें अगर केवल स्लाइड चल रही है अगर केवल स्लाइड चल रही है इसका मतलब वो आपके साथ दगा कर रहा है वो आपके साथ धोका कर रहा है और सुनो और सुनो, एक और चीज़ दिखाता हूं आपको जैसे कि केवल स्लाइड नहीं चल रही है मख्यान कक जाओ ऑ तो यह मानलो आइसा हुआ कि वह o दृहिए नहींआ जाते हैं और यह मांध्या जैसे कि मैं जहाई से सुनना मैं क्या बताना चाहता हूं अंहे hey man नहीं नहीं देखो समझ ना मैं क्या बताना चाहता हूं यह लव इट दो मीट आपका ले रहा हूं सौरी है माल लोगा पर टीचर ने एक स्लाइड खोली ठीक है ठीक है उन्होंने आप से एक स्लाइड खोली और स्लाइड कर गया उसने बंदे ने क्या बोला कुछ अंडरलाइन नहीं किया कुछ भी नहीं किया दोस्तों बोलिये पड़ाफट जवाब दीजिये क्या होगा बोलिये वह ऐसे जैसे आपसे बोले जा रहे है ठीक है एक्जाक्ली और हो सकता है कि वह आपको पूरा का पूरा आंसर भी नहीं ला रहे हो फिर सिदा बोले सब वर्शन का मतला बगावत बगावत सही जवाब ए और नेक्स लाइड में चले गए यह भी बहुत बड़ा दोगा है सर सब बताईए फिर यहां अंडरलाइन कीजिए सर फिर सर यह बताईए कि सर यह जीरेंड है और फिर यह पर आई एन जो की वावल है वावल के लिए पीछे आपको एन चाहिए था एन इंवर्जन यहां पर यह नहीं आएगा सर यह बताईए सर यह बताईए कि यह जो है एग्जेक्टिव है यह बताईए कि यह जो है नेगेटिव वर्ड है और यह बताईए कि मिलिटरी में मेरी क्लास आएगी और इस बार की तो वोकेप की क्लास है मेरी संडे की धाशु थैंक यू वेरी मुच लव यू अल थैंक यू वेरी मुच पर बीद में फ्रेंट्स विल सी यू अगें और अन्संडे तिल देन बबाई